हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग alkali metal and alkaline earth metal के बीच में डिफरेंस देखने वाले हैं। तो इसमें फर्स्ट डिफरेंस आता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अगर हम बात करें alkali metals की, तो अल्कली मेटल में उसके जो वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन होते हैं वो वन प्रेजेंट होते हैं, इसलिए इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाता है, एन एस वन। जबकि जो alkaline earth metal होते हैं इसके लास्ट वैलेंस सेल में दो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं, इसलिए इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाता है एन एस टू। सेकेंड पॉइंट आता है वैलेंसी। अल्कली मेटल की वैलेंसी होती है वन, इसलिए क्या हो जाता है मोनोवैलेंट। जबकि जो alkaline earth metal होते हैं उनकी वैलेंसी दो होती है, इसलिए ये हो जाते हैं बाइवेलेंट। थर्ड पॉइंट आता है कि इसका इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर। अगर हम पीरियोडिक टेबल में देखते हैं कि अगर हम लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो इसका इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर कम होता जाएगा और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती जाएगी। इसलिए क्या हो जाएगा कि जो alkaline earth metal होते हैं उसमें लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर रहेगा, alkalimetals होते हैं उसमें इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर ज़्यादा होगा। इसलिए क्या हो गया कि alkalimetals जो होते हैं वो मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, जबकि जो alkaline earth metal होते हैं वो लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं। फोर्थ पॉइंट आता है हाइड्रोक्साइड्स। जो alkali metal होते हैं उनके हाइड्रोक्साइड्स स्ट्रॉन्ग बेस होते हैं, साथ ही साथ ये क्या होते हैं, हाईली सोल्यूबल इन वाटर, और ये हीट के साथ क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं। लेकिन हम बात करते हैं alkaline earth metal की, तो ये क्या होते हैं, इनके जो हाइड्रोक्साइड होते हैं वो वीक बेस होते हैं। वीक बेस होने के कारण क्या होते हैं, ये लेस सॉल्यूबल होते हैं, और साथ ही साथ जब हम इन्हें हीट के साथ डिकम्पोज करते हैं तो ये ऑक्साइड्स बना लेते हैं। मान लो हम यहाँ पर देखते हैं कि जो बेरिलियम ऑक्साइड्स हैं उसको डिकम्पोज करते हैं तो बेरिलियम के ऑक्साइड्स मिलते हैं, साथ ही साथ वाटर निकलता है। तो ये हो गया हाइड्रोक्साइड्स। फिर नेक्स्ट पॉइंट आता है बाइकार्बोनेट्स। बाइकार्बोनेट जो alkali metal के बाइकार्बोनेट होते हैं वो सॉलिड स्टेट में प्रेजेंट रहते हैं, लेकिन जब जो alkaline earth metal के जो बाइकार्बोनेट्स होते हैं वो फ्री स्टेट में प्रेजेंट नहीं होते हैं, ये सोल्यूशन फॉर्म में, सिर्फ सॉल्यूशन फॉर्म में ही अवेलेबल रहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है कार्बोनेट्स।
जो अल्कली मेटल के कार्बोनेट होते हैं वो वाटर में सॉल्युबल होते हैं और हीटिंग पर ये डिकम्पोज नहीं होते हैं। लेकिन जो alkaline earth metal के जो बाइकार्बोनेट होते हैं वो वाटर में इनसॉल्युबल होते हैं और साथ ही साथ क्या होते हैं, ये हीटिंग पे डिकम्पोज हो जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है एक्शन ऑफ नाइट्रोजन। जो अल्कली मेटल होते हैं वो नाइट्रोजन के साथ डायरेक्टली कंबाइन नहीं होते हैं, जबकि जो alkaline earth metal होते हैं वो नाइट्रोजन के साथ डायरेक्टली कंबाइन होकर के नाइट्राइड्स फॉर्म करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है एक्शन विथ कार्बन। जो अल्कली मेटल्स होते हैं वो क्या करते हैं, कार्बन के साथ डायरेक्टली कंबाइन नहीं होते हैं, लेकिन जो alkaline earth metal होते हैं वो कार्बन के साथ डायरेक्टली कंबाइन होकर के कार्बाइड्स फॉर्म करते हैं। सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉल्ट, तो अल्कली मेटल के जितने भी sulphate, phosphates, chloride, chromates, oxalate होते हैं, ये क्या होते हैं कि वाटर में सॉल्युबल होते हैं। लेकिन जो alkaline earth metal के सल्फेट, फॉस्फेट, क्लोराइड, क्रोमेट और ऑक्सलेट जो भी होते हैं वाटर में इनसॉल्युबल होते हैं। होते हैं वो क्या होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, उनका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, लो होता है और ये पैरामैग्नेटिक होते हैं क्योंकि इसके जो वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन होता है वो वन होता है, इस कारण से क्या होते हैं, पैरामैग्नेटिक। लेकिन अगर बात करते हैं हम alkaline earth metal की, तो ये क्या होते हैं, हार्डर होती है as compare to alkali metal. साथ ही साथ इनका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है और ये कैसे होते हैं, डायमैग्नेटिक, क्योंकि इसके वैलेंस सेल में पेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि इसका रिड्यूसिंग पावर, जो अल्कली मेटल होते हैं अल्कली मेटल का रिड्यूसिंग पावर स्ट्रॉन्ग होता है, जिसके कारण क्या होता है कि इसका आयोनाइजेशन पोटेंशियल लो होता है और ये ऑक्सीडेशन पोटेंशियल इसका हाई होता है। लेकिन हम बात करते हैं alkaline earth metal की, तो ये इसका रिड्यूसिंग पावर होता है वो वीक होता है, साथ ही साथ क्या होता है इसका आयोनाइजेशन पोटेंशियल वैल्यू होती है वो हाई होती है और ऑक्सीडेशन पोटेंशियल वैल्यू इसकी लो होती है।